A very warm good evening, welcome and namaskar to everyone present here. आप लोगों ने कई ऋषियों और महर्षियों के नाम सुने होंगे। हमें उनके जीवन से प्रेरणा मिलती है। उनका जीवन ऐसे पड़ाव से गुजरता है जिसमें उन्हें इतना संघर्ष करना पड़ता है कि वो एक महान व्यक्तित्व बन जाते हैं। ऐसे ही एक ऋषि थे, ऋषि मार्कंडेय। मार्कंडेय ऋषि 16 वर्ष की आयु भाग्य में लेकर जन्मे थे, लेकिन
Good morning sir.
लेकिन अपनी लेकिन अपनी भक्ति और श्रद्धा के बल पर वे चिरंजीवी हो गए। आज मैं उन्हीं की कहानी सुनाने जा रहा हूं। मृगशृंग नाम के एक ब्रह्मचारी थे। उनका विवाह सुव्रता के संग संपन्न हुआ। मृगरिंग मृगरिंग और सुव्रता के घर एक पुत्र ने जन्म लिया। उनके पुत्र हमेशा अपना शरीर खुजलाते रहते थे, इसलिए मृग मृगरिंग ने उनका नाम मृकंडु रख दिया। मृकंडु में समस्त श्रेष्ठ गुण थे। उनके शरीर में तेज का वास था। पिता के राह पास रहकर उन्होंने वेदों का अध्ययन किया। पिता की आज्ञा के अनुसार उन्होंने मुदगल मुनि की कन्या मरुदती से विवाह किया। मृकंडु जी का वैवाहिक जीवन शांतिपूर्ण ढंग से व्यतीत हो रहा था, लेकिन बहुत समय तक उनके घर किसी संतान ने जन्म नहीं लिया। इस कारण उन्होंने और उनकी पत्नी ने कठोर तपस्या की। उन्होंने तप तप करके भगवान शिव को प्रसन्न कर लिया। भगवान शिव ने मुनि से कहा, हे मुनि, हम आपकी तपस्या से प्रसन्न हैं, मांगो क्या वरदान मांगते हो? तब मुनि मृकंडु ने कहा, प्रभु, यदि मेरे आप सच में मेरी तपस्या से प्रसन्न हैं तो मुझे संतान के रूप में एक पुत्र प्रदान करें। भगवान शंकर ने तब मुनि मृकंड से कहा, हे मुनि, तुम्हें दीर्घ आयु वाला गुण रहित पुत्र चाहिए या सोलह वर्ष की आयु वाला गुणवान पुत्र चाहते हो? इस पर मुनि बोले, भगवान, मुझे ऐसा पुत्र चाहिए जो गुणों की खान हो और हर प्रकार का ज्ञान रखता हो, फिर चाहे उसकी आयु कम ही क्यों ना हो। भगवान शंकर ने उनको पुत्र प्राप्ति का आशीर्वाद दिया और अंतर्ध्यान हो गए। समय आने पर महामुनि के घर एक बालक ने जन्म लिया, जो आगे चलकर मार्कंडेय ऋषि के नाम से प्रसिद्ध हुआ।
महामुनि मर्कंड ने मार्कंडेय को हर प्रकार की शिक्षा दी। महर्षि मार्कंडेय एक आज्ञाकारी पुत्र थे। माता पिता के साथ रहते हुए पंद्रह साल बीत गए। जब सोलहवां साल आरंभ हुआ तो माता पिता उदास रहने लगे। पुत्र ने कई बार उनसे उदासी का कारण जानने का प्रयत्न किया। एक दिन मार्कंड महर्षि मार्कंडेय ने बहुत जिद की तो महामुनि मृकंडु ने बताया कि भगवान शंकर ने तुम्हें मात्र सोलह वर्ष की आयु दी है और ये पूर्ण होने वाली है। इस कारण हमें शोक हो रहा है। इतना सुनकर मार्कंडेय ऋषि ने अपने पिताजी से कहा कि आप चिंता न करें, मैं शंकर जी को मना लूँगा और अपनी मृत्यु को टाल दूँगा। घर से दूर एक जंगल में चले गए वो। वहाँ एक शिवलिंग स्थापित किया और विधि पूर्वक पूजा अर्चना करने लगे। निश्चित समय आने पर काल पहुँचा। महर्षि ने उनसे ये कहते हुए कुछ समय मांगा कि अभी वह शंकर जी की स्तुति कर रहे हैं। जब तक पूरी नहीं कर लेते, तब तक प्रतीक्षा करें। काल ने ऐसा करने से मना कर दिया। तो मार्कंडेय ऋषि जी ने विरोध किया। काल ने जब उन्हें ग्रसना चाहा तो वे शिवलिंग से लिपट गए। इस सब के बीच भगवान शिव वहाँ प्रकट हुए। उन्होंने काल की छाती में लात मारी। उसके बाद मृत्यु देवता शिव की, शिवजी की आज्ञा पाकर वहाँ से चले गए। मार्कंडेय ऋषि की श्रद्धा और आस्था देखकर भगवान शंकर ने उन्हें अनेक कल्पों तक जीने का वरदान दिया। अमृतत्व का वरदान पाकर महर्षि वापस अपने माता पिता के पास आश्रम आ गए और उनके साथ कुछ दिन रहने के बाद पृथ्वी पर विचरने लगे और प्रभु की महिमा लोगों तक पहुंचाते रहे। इस तरह भगवान पर विश्वास कायम रखकर मार्कंडेय ऋषि ने एक ऐसी उदाहरण दी जिसकी कोई कल्पना भी नहीं कर सकता। उनके नाम पर श्री मार्कंडेश्वर मंदिर परिसर धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र मारकंडा नदी के तट पर नेशनल हाईवे जीटी रोड के समीप विद्यमान है। ये जगह जो है, ये जब हम यहाँ से पानीपत से अंबाला जाते हैं तो अंबाला से थोड़ा सा पहले पड़ती है। तो मतलब ये चंडीगढ़ के रास्ते में मेरा उद्देश्य आपको ये इनके बारे में कहानी सुनाने का यही था, क्योंकि मैं जब भी वहाँ से निकलता हूँ तो हम इस मंदिर को में दर्शन करते हुए निकलते हैं। With these few words, I hand it over to Mr. V N Rai ji to please unmute and start his discourse. Rai sir.
Thank you.
अच्युतं केशवं राम नारायण कृष्णदामोदरं वासुदेवं श्रीधरं माधवं गोपिकावल्लभं जानकीनायकं रामचन्द्रं भजे। बंशी विभूषितकरा नवनीरदाभा पीताम्बरादरुणबिम्बफलादरोष्ठा पूर्णेन्दुसुन्दरमुखा अरविन्दनेत्रा कृष्णात् परं किमपि त्वहं न जाने। नीलाम्बुज श्यामलकोमलाङ्गं सीता समारोपितवामभागं पाणौ मासायक चारुचापं नमामि रामं रघुवंशनाथम्। सौराष्ट्रे सोमनाथं च श्रीशैले मल्लिकार्जुनम् उज्जयिन्यां महाकालम् ओंकारं मल्लेश्वरम् परल्यां वैद्यनाथं च डाकिनी भीमशङ्करं सेतुबन्धुरामेश नागेश दारुकावने वाराणस्या विश्वेशं त्र्यम्बकं गोमतीतटे हिमालये केदारनाथं च घुष्मे च शिवालये। एतानि ज्योतिर्लिंगानि सायं प्रातः पठेत् नरः सप्तजनं करं पापम् अस्मरणं विनश्यति। ब्रह्मा मुरारी त्रिपुरान्तकारी भानु शशि भूमिसुतो बुधश्च गुरुश्च शुक्र शनिराहुकेतव कुर्वन्तु सर्वे मम मनोरथं सदा। रविश नगर की जय सब काजा, हृदय राखी कौशलपुर राजा। गरल सुधार पुकर मिटाई, गोपद सिंधु अनल शीतलाई। गरुण सुमेर रेणु समताई, राम कृपा कर चितवा जाई। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्ति, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः।
आप सबको मेरा दंडवत प्रणाम। आज तक जितने व्याख्यान हुए हैं, उसमें अति महत्वपूर्ण व्याख्यान आज होने जा रहा है। आध्यात्म की पराकाष्ठा है। जड़ भरत और राजा के संवाद में पाँच चीज़ें आती हैं। जब राजा डांटता है उनको तो भरत कहते हैं, देखो, भार ढूंढना, मार्ग पर चलना, शरीर का क्रोध करना, प्रेम करना, ये सब शरीर के धर्म है। और मैं इस शरीर के धर्म से अछूता रहता हूँ। इनका मेरे से कोई लेना देना नहीं है। और जहाँ तक तुमने कहा, स्वामी सेवक का, ये भाव भी व्यावहारिक है, पारमार्थिक नहीं है। तो राजा भी बहुत पहुँचा हुआ था अध्यात्म में। उसने पाँच बड़े साइंटिफिक तर्क दिए। उसने कहा, राज, मुनि, मैं बहुत सारे युद्ध किया हूँ और युद्ध में श्रम होता है, इसलिए भार उठाना, पथ पर चलना इसमें श्रम होता है। आपसे मैं सहमत नहीं हूँ। दूसरी बात उसने कही कि हमारा राजधर्म है प्रजा से धर्म का पालन कराना। अगर प्रजा विचलित होती है तो उसको दंड देना मेरा अधिकार है। न देने से राजधर्म का ह्रास होगा और देने से करने से मेरे पापों का नाश होगा। फिर उसने कहा कि जैसे एक बटलोही में आग से गर्म किया जाए तो पानी गर्म होता है और पानी गर्म होकर के उसके अंदर पड़े हुए चावल को भी गर्म करता है। इसी तरह शरीर के धर्म, मन, इंद्रियाँ, प्राण, ये सब आत्मा को प्रभावित करते हैं। अछूता नहीं रह सकता। अब इसका उत्तर बड़े विस्तृत रूप से भरत ने दिया है एक एक चीज़ का।
लेकिन भरत का जो उत्तर है, भागवत महापुराण की जो श्लोक हैं, उनका जो अनुवाद है, ये चीज़ें क्रिस्टल क्लियर नहीं होती है। इसलिए मैंने एक और ग्रंथ का सहारा लिया है यहाँ, जिसमें चीज़ें एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाती है। किस ग्रंथ का? रामचरित मानस का। ऐसे ही दुख निषाद राज को हुआ था। भय विषाद निषाद बारी, राम सीय मई सैन निहारी। जब निषाद राज ने राम और सीता को पृथ्वी पर सोए हुए देखा तो उनके हृदय में बहुत विषाद हुआ। अयोध्या का राज छोड़ करके पृथ्वी पर सोए हुए हैं, कैकेयी ने अनर्थ किया है, उचित नहीं किया है। उसी समय शेषनाग लक्ष्मण के अवतार में निषाद राज को ज्ञान देते हैं और वो वही ज्ञान है जो भरत ने इस राजा रावण को दिया है। देखिए, बड़ी बारीकी से इसको मैं समझाऊँगा और आपको मेरे साथ चलना पड़ेगा धीरे धीरे क्योंकि इसमें ज्ञान, वैराग्य और भक्ति इन्वॉल्व है। लक्ष्मण ने क्या कहा? बोले, लखन मधुर मृदु बानी। संकेत क्या है? वाणी मधुर होनी चाहिए और मृदुल होनी चाहिए। क्यों होनी चाहिए? वाणी सबसे बड़ा शस्त्र है। शस्त्रों का घाव तो भर जाता है, वाणी का घाव भरता नहीं है। इसलिए वाणी कैसी होनी चाहिए? अहिंसा वाली वाणी। हिंसा का नामो निशान न हो। मधुर हो, मीठी हो, मृदुल हो, सॉफ्ट हो, सॉफ्ट वाणी हो। बोले, भरत मधुर मृदुबानी ज्ञान विराग भक्ति रससानी। तीन चीज़ों से सनी हुई लक्ष्मण ने मीठी और मृदुल वाणी बोली। अब क्या बोला? पहले ज्ञान की व्याख्या करेंगे, फिर वैराग्य की व्याख्या करेंगे, फिर भक्ति की व्याख्या करेंगे। क्या बोला ज्ञान? ज्ञान की पराकाष्ठा ही। काहू न को सुख दुख कर दाता, निजकृत कर्म भोग सब भ्राता। कह रहे हैं कि देखो, कैकेयी को दोष मत दो।
सब लोग अपने कर्मों को भोगते हैं, कोई किसी को दोष देने की ज़रूरत नहीं है। इनको नारद ने श्राप दिया है, इनको श्रवण पिता के, श्रवण के पिता ने श्राप दिया है, भोगना पड़ेगा। क्या कहा? योग वियोग भोग भल मंदा, हित अनहित मध्यम ब्रह्म फंदा, जन्म मरण जह लग जंजालू, संपत्ति विपत्ति कर्म अरु कालू, धरण धाम धन पुर परिवारू, स्वर्ग नरक जह लग परिवारू, सोई सुनई कुनई गिन माही, मोह मूल परमारथ माही। ये ज्ञान है। क्या कहा लक्ष्मण ने? ये सारी चीज़ें अज्ञान है, अज्ञान की वजह से है। क्या क्या? योग और वियोग, किसी चीज़ का मिलना, किसी चीज़ का बिछड़ना। न कोई चीज़ मिलती है न कोई चीज़ बिछड़ती है, ये केवल अज्ञान है। भोग भल मंदा, अच्छा भोग मिले या बुरा भोग मिले, ये भी अज्ञान है, अज्ञान की वजह से। भोग न अच्छा होता है न बुरा होता है। योग वियोग भोग बल मंदा, हित अनहित मध्यम बम पमदा। कोई आदमी आपका हितकारी है, हित चाहने वाला है, कोई अनहित चाहने वाला है, कोई न्यूट्रल है, ये भी भ्रम का फंदा है, ये अज्ञान है, यह ज्ञान नहीं है। जन्म मरण जह लग जंजालू, जो पैदा हुआ वो मरेगा, जो मरा वो पैदा होगा। संपत्ति विपत्ति कर्म अलुकालू, संपत्ति का आना और बिछुड़ना, विपत्ति का आना और जाना, अच्छे समय का आना और बिछुड़ना, ये सब मोह मोह का जंजाल है, अज्ञान है। धरण धाम धन पुर परिवारू, धन का आना जाना, धाम का आना जाना, धन का आना जाना, धरनी का आना जाना, स्वर्ग नरक जहाँ लग जंजालू, स्वर्ग और नरक ये मन का भ्रम है, कोई स्वर्ग नहीं है, कोई नरक नहीं है, ये ज्ञान है। देखिए सुनिए गुनिए मन माही, मोह मूल परमारथ नाही। जो आप देखते हो, जो आप सुनते हो, जो आप कहते हो, जो आप मनन करते हो, ये सारी मोह मूल है, अंधकार के मूलक हैं, अज्ञान के मूलक हैं, इसमें कोई सत्य नहीं है।
जैसे इसका बड़ा सटीक उदाहरण दिया है। सपने हो भिखार निप, रंक नागपति होए, जागे लाभ नहान कछु जिम प्रपंच जिय गोए। उदाहरण दिया है कि जैसे सपने में क्या होता है, सपना देख रहे हैं, हम भिखारी थे, राजा बन गए, राजा से बहुत बड़ा साम्राज्य हो गया, बहुत सारे बेटे नाती पोते हो गए, बहुत ऐश्वर्य हो गया, धन की प्राप्ति हो गई। और दूसरी तरफ एक राजा है, वो सपना देख रहा है कि हम तो कंगाल हो गए, सब लुट गया, सब चला गया, खाने को नहीं है। लेकिन जब जगे तो क्या हुआ? सब झूठा था। क्यों झूठा था? क्योंकि सपने में मन ने एक शरीर को कल्पना की, राजा की शरीर या भिखारी के शरीर की कल्पना की, और उस कल्पना से, चूंकि बुद्धि सपने में नहीं रहती है, मन ने संकल्प विकल्प किया बिना कंट्रोल के, राजा को भिखारी बना दिया, भिखारी को राजा बना दिया। क्योंकि सपने में बुद्धि की बटन ऑफ होती है, बुद्धि नहीं होती है, केवल मन अपना उल्लास विलास करता है, कल्पनाएं करता है। जगने में क्या हुआ? बुद्धि की बटन खुल गई और वो मन कल्पित जो शरीर थी गायब हो गई। तो मन कल्पित जो शरीर गायब थी तो उससे रिलेटेड राजा जो भिखारी हुआ वो भी गायब हो गया, भिखारी जो राजा हुआ वो भी गायब हो गया। कहना क्या चाहते हैं लक्ष्मण जी कि स्वप्न में मन की कल्पना की उड़ान से शरीर की कल्पना की और बहुत सारे अनाप शनाप कल्पनाओं को जन्म दिया, क्योंकि बुद्धि वहां नहीं है। और जब हम जगे और बुद्धि आ गई, उस कल्पना के बाहर आ गए और फिर देखा कि सब मिथ्या था, न राजा भिखारी बना न भिखारी राजा बना। ये ज्ञान की बात है। अब इसी को कह रहे हैं, आगे देखिए, मोह निशा सब सोवन हारा। हम लोग क्या है? मोह रूपी रात्रि में सो रहे हैं। ये संसार क्या है? मोह रूपी रात्रि है। ध्यान से देखिए इसको। मोह निशा सब सोवन हारा, देखें स्वप्न अनेक प्रकारा। इस मोह रूपी रात्रि में बहुत सारे स्वप्न देख रहे हैं हम। जगता कौन है इसमें? यही जग जामिन जागी जोगी। इस मोह रूपी रात्रि में योगी जगता है।
योगी जगा हुआ है और हम सो रहे हैं। यही जग जामिन जागी जोगी, परमार्थी प्रपंच वियोगी। योगी की परिभाषा है। योगी कौन है? परम अर्थ रथी, जो परम अर्थ में बैठा हुआ है। परम अर्थ क्या है? आत्म तत्व। जो आत्म तत्व चेतन है उसमें बैठा हुआ है योगी। प्रपंच वियोगी जगत रूपी प्रपंच को छोड़ दिया है, वैराग्य ले लिया है। किससे वैराग्य लिया है? जगत से। जगत क्या है? दृश्य जगत जो हम देख रहे हैं। हम्म? इससे योगी वैराग्य ले लिया, कहाँ चला गया? इसको त्याग करके परम अर्थ में बैठ गया, आत्मरूपी चेतन सत्ता में बैठ गया और जड़ रूपी इस संसार का त्याग कर दिया, वैराग्य ले लिया। परमार्थी प्रपंच विभोगी, जाना जब ही जीव जग जागा। कैसे जाने कि हम जग गए? वो तो योगी तो जगा हुआ है, जीव कब जगेगा? हम तो जीव हैं। जीव क्या है? आत्मा और जड़ की ग्रंथि बन गई, उसको जीव कहते हैं। जड़ चेतन ग्रंथि पड़ गई, यद्यपि मृषा छूटे ही कठिनाई। जड़ और चेतन की ग्रंथि बध गई प्राण के द्वारा, हालांकि मिथ्या है लेकिन छूटती नहीं है, बड़ी कठिनाई से छूटती है। तो जाना जब ही जीव जब जा, ये जीव कब जगेगा? योगी तो जगा हुआ, क्यों? उसकी ग्रंथि नहीं है, ग्रंथि खोल दिया है। जाना जब ही जीव जग जागा, जब सब विषय विराग विरागा। हम कब जगेंगे? जब सब विषय, जब सारे विषयों के विलास आनंद को छोड़ देंगे। समझिए इसको क्या है, क्या है विषय? पांच ज्ञान इंद्रियों का विषय क्या है? तन मात्राएं हैं। कान सुनता है, त्वचा स्पर्श करती है, आंख देखती है, जिह्वा रस का स्वाद लेती है, नाक गंध का स्वाद लेती है। क्या कह रहे हैं कि ये विलास को छोड़ दो।
क्या मतलब? अंतर्मुखी हो जाओ। अभी तुम बहिर्मुखी हो, इसलिए जगत का रसास्वादन कर रहे हो पाँच ज्ञान इंद्रियों से। इन पाँच ज्ञान इंद्रियों को 180 डिग्री मोड़ दो, अंदर की तरफ़ ले जाओ और पाँच कर्म इंद्रियों को भी अंतर्मुखी कर लो। कर्म इंद्रियाँ कौन है? मुँह बोलता है, हाथ पकड़ता और छोड़ता है, पैर चलता है, लिंग संबोध करता है, उपादान मल त्याग करता है। ये पाँच कर्मेंद्रियों को भी अंतर्मुखी कर लो। तो आप कहेंगे काम कैसे होगा? आप चाहें या न चाहें, आपके ऊपर डिपेंड नहीं करता है कि मल त्याग होगा कि नहीं, मूत्र त्याग होगा कि नहीं। देख लीजिए, रोक सकते हैं आप? प्रकृति अपना धर्म करती रहती है, वो आपके बस में नहीं है। तो क्या कहते हैं, जाना जब ही जीव जब जागा, जब सब विषय विलास विरागा। अहंकार का विषय क्या है? शरीर। हम क्या कहते हैं, शरीर मेरा है, ये धन मेरा है, ये पुत्र मेरा है, ये पुत्री मेरी है, ये स्त्री मेरी है, ये घर मेरा है, हैं? जो पहले कहे ना ज्ञान में, धन निधाम धन पुर परिवारु, संपत्ति विपति कर्म अरु कालू। हाँ? वो सारे क्या मोह मूल परमार्थ ना, ये सारा मोह मूल है। तो जीव कब जगा? जब अपनी इन पाँच कर्मेंद्रियों को विषयों से हटा लिया, पाँच ज्ञानेंद्रियों को विषयों से हटा लिया और अहंकार को शरीर से हटा लिया। हटाने का मतलब क्या है? जहाँ से हटाया है उनकी इंडिपेंडेंट सत्ता नहीं है। समझिए इसको ध्यान से, जड़ की कोई इंडिपेंडेंट सत्ता नहीं है, उसके पीछे आत्म तत्व है, आधार। आत्म तत्व नहीं है तो उनकी सत्ता नहीं होगी। कहाँ कहाँ आत्म तत्व है? सोलहों में है, जिनका राजा मन है। कौन से सोलह? पाँच तन्मात्राएँ, पाँच ज्ञानेंद्रियाँ, पाँच कर्मेंद्रियाँ और मन। इन सब में आत्म तत्व है पीछे इनके, नहीं तो ये फ़ंक्शन ही नहीं कर सकते, ये तो जड़ है। तो क्या क्या रहे? जाना जब ही जीव जब जागा, जब सब विषय विलास विरागा। जब इन ग्यारहों के विषयों का जो आनंद है उससे जीव मुख मोड़ लेगा, अंतर्मुखी हो जाएगा, तब जग जाएगा। जगेगा तो कहाँ जाएगा? आत्म तत्व में जाएगा। जगत तत्व से मुख मोड़ लेगा। जाना जब ही जीव जग जागा, जब सब विषय विलास विरागा, तब क्या होगा? हो ही विवेक मोह भ्रम भागा। जब विवेक की जागृति होती है।
बुद्धि और विवेक में फ़र्क है। बुद्धि अहंकार से गाइड होती है, बुद्धि संस्कारों से गाइड होती है, विवेक आत्म तत्व से गाइड होता है। आपके जैसे संस्कार वैसी बुद्धि, वैसा मन। विवेक आत्म तत्व से गाइड होता है। हो ही विवेक मोह ब्रह्म भागा। जैसे ही विवेक जागृत होता है तब दिखने लगता है कि ये तो सारा मोह था, ये अंधकार था, सपना देख रहे थे हम जगह जगह। तब क्या होता है? तब रघुनाथ चरण अनुरागा। तब विवेक की जागृति होती है, वैराग्य हो जाता है, तब क्या होता है? भक्ति आती है, भगवान के चरणों में अनुराग पैदा होता है, तब अनुराग चरण अनुरागा। सखा परम परमार्थ एहु। परम अर्थ क्या है? आत्म तत्व क्या है? उसकी व्याख्या सुनिए धीरे धीरे। सखा परम परमार्थ एहु, मन क्रम बचन राम पद नेहु। मन से, वाणी से और कर्म से भगवान के चरणों में ध्यान लगाना, यही परमार्थ है। इसी से आत्म तत्व प्राप्ति होगी, संसार छूटेगा। तो कैसे छूटेगा? इसकी बड़ी सूक्ष्म व्याख्या है, वो रामचरित मानस भी नहीं किया है, उसको मैं समझाऊँगा आपको। रामचरित मानस क्या कह रहा है? राम ब्रह्म परमार्थ रूपा। राम क्या है? ब्रह्म है, परम अर्थ रूप है, अविगत, वहाँ गति नहीं है, अलख देखा नहीं जा सकता, अनाद आदि और अंत नहीं है, मध्य नहीं है, अविगत अलख अनादि अनुपा अनुपम है, उनके जैसा वही है, दूसरा कोई नहीं है। सकल विकार रहित, सारे विकारों से रहित है, कोई विकार नहीं है। गत भेदा भेद नहीं है। कह नित नेति निरूपई वेदा, वेद नेति नेति कहते हैं। अब इन दो चौपाइयों को गूढ़ तत्व है, देखिए समझाते हैं आपको कैसे, इसका मतलब क्या है, ब्रह्म का मतलब क्या होता है, वो अभिगत कैसे है, अनादि कैसे है। हाँ, तो देखिए जर्नी स्टार्ट करिए, कैसे भगवान ने क्या कहा, वैराग्य लो। लक्ष्मण जी ने कहा वैराग्य संसार से। संसार से वैराग्य का मतलब क्या है? जड़ से वैराग्य। जड़ में सबसे बड़ी चीज क्या है? हमारी शरीर।
शरीर कैसे बनी है? पाँच तत्वों से, पाँच तन्मात्राओं से। आपको कहा, तमस अहंकार इस शरीर का शेप दिया है। कैसे है? हम्म? पृथ्वी का गंध। जब गंध में विकार हुआ तो पृथ्वी बनी। विकारों को छोड़ दो तो गंध रह जाएगी। और गंध कहाँ जाएगी? अपने कारण में। गंध का कारण क्या है? जल। और जल का विकार खत्म हो जाएगा तो क्या होगा? स्वाद बच जाएगा। जब स्वाद में विकार होता है तो जल पैदा होता है। जब जल का विकार हटा दिया तो स्वाद अपने कारण में जाएगा। उसका कारण क्या है? अग्नि। और जब अग्नि का विकार खत्म हो जाएगा तो बचेगा स्वरूप। और उसका कारण क्या है? हवा। और हवा में विकार निकल जाएगा तो बचेगा स्पर्श। और स्पर्श का कारण क्या है? आकाश, स्पेस। स्पेस से विकार निकल जाएगा तो क्या बचेगा? शब्द। और शब्द का कारण क्या है? तमस अहंकार। वो तमस अहंकार में चला गया। और तमस अहंकार का कारण क्या है? महतत्व, महान तत्व। कहाँ से निकला? महान तत्व से निकला। महान तत्व से तीन निकले, तमस, रजस और सत्व। रजस कहाँ आया? इंद्रियों में। इंद्रियों के विकार खत्म हो गए तो वो कहाँ चला गया? रजस अहंकार में। और रजस अहंकार का कारण क्या है? महतत्व। वो भी महतत्व में चला गया। और अंतःकरण, मंचित बुद्धि अहंकार, इनके विकार निकल गए तो ये सत्व में चला गया। और सत्व का कारण क्या है? महतत्व। उस महतत्व में सत्व, रज और तम प्योर रूप में एक साथ है। और उस महतत्व का कारण क्या है? वो तीन प्रकृति कहा? मूल प्रकृति। उनका कारण है मूल प्रकृति। वो अपने मूल प्रकृति में चले गए। जो सत्व की मूल प्रकृति है वो उसमें चला गया, रजस की मूल प्रकृति उसमें चला गया, तमस की मूल प्रकृति उसमें चला गया। और मूल प्रकृति का कारण क्या है?
मूल प्रकृति का कारण है ब्रह्म। सांख्य योग में समझाया था। ब्रह्म ही पुरुष और प्रकृति बना। तो प्रकृति चली गई पुरुष में, पुरुष चला गया ब्रह्म में। अब बचा का केवल ब्रह्म, और कुछ बचा ही नहीं, केवल ब्रह्म बचा। तो जो समझा रहे हैं दो पंक्तियों में लक्ष्मण जी, राम ब्रह्म परमार्थ रूपा, ये राम जी को जो देख रहे हो ब्रह्म रूप है, अविगत हैं, इनमें गति नहीं है ब्रह्म में। गति कहाँ होती है? आकाश में। आकाश ही नहीं है। जब आकाश नहीं है तो गति कहाँ होगी? आकाश तो चला गया अपने मूल में। कोई आकाश नहीं है, कोई जगह नहीं है। अविगत, अलग, देखा नहीं जा सकता। क्यों? देखने के लिए दृष्टा, दृश्य और दर्शन चाहिए तीन। यहाँ केवल एक है ब्रह्म। दृष्टा, दर्शन और दृश्य तीनों समा गए ब्रह्म में। किसको देखोगे? कैसे देखोगे? अभिगत, ब्रह्म अभिगत है, गति नहीं है उसमें, अलग है, देखा नहीं जा सकता, क्योंकि दृश्य, दर्शन और दृष्टा तीनों समा गए ब्रह्म में, तीनों ही गायब हो गए। अभिगत, अलग, अनादि, आदि रहित है। आदि कौन हो? जिसकी पैदावार होती है। जिसकी पैदावार होती है वो मरता है। पैदावार कहाँ से होगी? यहाँ तो एक ही है। एक कैसे पैदा करेगा? पैदावार कैसे होती है समझिए। प्रकृति और पुरुष पैदा करते हैं, स्त्री और पुरुष दो ना हो तो पैदावार ना हो। वहाँ तो एक ही है, वहाँ दो तो है नहीं, इसलिए अनादि है। वहाँ पैदा नहीं होता है, वहाँ मरता नहीं है, वहाँ बढ़ता नहीं है, वहाँ घटता नहीं है, उसमें गति नहीं है, उसको देखा नहीं जा सकता, उसमें विकार नहीं है। अविगत, अलख, अनादि, अनूपा, अपने जैसा वही है। क्यों? दूसरा कोई है ही नहीं, उपमा कैसे दोगे? उपमा देने के लिए दो चाहिए ना, दूसरा है ही नहीं तो उपमा कहाँ से दोगे? अविगत, अलख, अनादि, अनूपा, राम ब्रह्म परमार्थ रूपा। अविगत, अलख, अनादि, अनूपा, फिर आगे दूसरी चौपाई है, सकल विकार रहित, कोई विकार नहीं है। जैसे मैंने आपको यात्रा स्टार्ट की थी विकारों की, सारे विकारों को छोड़ते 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 तब ब्रह्म में गए, तो वहाँ कोई विकार नहीं है। और जब विकार नहीं है तो गत भेदा, भेद माने हम और आप, ये भेद हो गया। वहाँ भेद कैसे होगा? वहाँ तो एक ही है। तो सकल विकार रहित, सारे विकारों से रहित है, भेदों से रहित है। कह नित नेति निरूपई वेदा, वेद क्या कहता है? ये भी ब्रह्म नहीं है, ये भी ब्रह्म नहीं है। ब्रह्म की निगेटिव परिभाषा वेद देता है, पॉजिटिव परिभाषा नहीं देता। क्योंकि जैसे ही पॉजिटिव परिभाषा देंगे आप, वो ब्रह्म होगा ही नहीं। जैसे नचिकेता ब्रह्मा का संवाद हुआ तो नचिकेता ने कहा, पिताजी बताओ ब्रह्म क्या है? पिताजी ने कहा, मैं नहीं बनाऊँगा, तुम जाओ तपस्या करके आओ, देख करके आओ। जंगल में गया, तपस्या किया, वापस आया, बोला मैं समझ गया ब्रह्म क्या है। क्या है बोलो? ये आकाशी ब्रह्म है, इसका कोई आकार नहीं है, कोई गुण नहीं है इसमें। बोला अगर आकाश ब्रह्म है तो हवा क्या है? अगर आकाश ब्रह्म है तो हवा क्या है? हवा ब्रह्म नहीं है। और ब्रह्म की परिभाषा है कि वो सब कुछ है। वापस चला गया, बहुत मंथन किया, बहुत विचार किया, बहुत सोचा, कौन सी चीज है जिसको हम कहें कि ये ब्रह्म है। फिर वापस आया, ब्रह्मा जी ने पूछा, कर लिया विचार? हाँ, बताओ। देखिए हमारी गुरुकुल प्रणाली क्या थी कि बच्चे को गाइड करो, और अभी की प्रणाली क्या है? लेसन पढ़ा दो रट करके और लिख दो, पास हो जाओ, डिग्री मिल गई। तो ज्ञान तो उसको हुआ ही नहीं, वो तो मिथ्या ज्ञान है। यहाँ ज्ञान प्राप्त कर रहा हो, उसने तपस्या की और फिर वापस आया, मंथन किया, मनन किया, चिंतन किया, गुणन किया, तर्क किया, तब वापस आया। पिताजी अब मुझे पता लग गया ब्रह्म क्या है, बोलो ब्रह्म क्या है? बोला ब्रह्म सब कुछ है और ब्रह्म कुछ नहीं है। अब बताओ।
ब्रह्मा ने कहा, अब तुम समझ गए, यही ब्रह्म की परिभाषा है। सब कुछ है और कुछ नहीं का मतलब भेद नहीं है वहाँ। जब तुम कहते हो कि केवल आकाश तो भेद हो गया, आकाश है तो वायु नहीं है, अग्नि नहीं है, जल नहीं है, पृथ्वी नहीं है, भेद हो गया ना। इसलिए क्या सब कुछ है और कुछ नहीं है? इनमें से कुछ नहीं है। तो बताओ ये डेफिनेशन मतलब द्वंद्वातीत गुणातीत है। द्वंद मिट गए, गुण मिट गए। कोई गुण नहीं है, कोई द्वंद नहीं है, वो ब्रह्म है। तो लक्ष्मण जी समझा रहे निषाद राज को, सकल विकार रहित, सारे विकारों से रहित है। गत भेदा, सारे भेदों से रहित है। कह नित नेत निरूप ही वेदा, जिसको वेद कहता है ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। भगत भूमि भूसुर सुरभि सुरहित लागी कृपाल, करत चरित धरि मनुज तन सुनत मिटहि जगजाल। पाँच चीजों के लिए आते हैं, भक्त के लिए, भक्त के पीछे चलते हैं। अपने दुख सह लेंगे, भक्त को दुख नहीं सहने देंगे। समझ लो ये भगवान की दीन बंधु की एक क्वालिटी है। कितने भी भक्त का दुख है अपने पर ले लेंगे। भूमि, पृथ्वी ही सब चीज का कारण है। देखो तो हम सब पृथ्वी से ही पैदा हुए। आप कहेंगे कैसे, हम पृथ्वी से कहाँ पैदा हुए? हुए हैं, देखिए समझाते हैं मैं आपको कैसे, आप कैसे पृथ्वी से पैदा हुए। गीता के तीसरे अध्याय का सोलह श्लोक, अन्नाद भवन्ति भूतानि पर्जन्यो अन्न संभव, यज्ञात भवन्ति पर्जन्यो यज्ञा कर्म समुद्भव, कर्म ब्रह्मा भयो वृद्धि, ब्रह्मा अक्षर समुद्भव, तस्मात् अक्षर ब्रह्म यज्ञे तिष्ठति। क्या होता है? आप अन्न से पैदा होते हो, अन्न नहीं खाओगे तो पैदा हो, हो सकते हो। अन्न से रक्त बनता है, हड्डी बनती है, मज्जा बनती है, मांस बनती है। तो अन्न ही कन्वर्ट हुआ है। और अन्न कहाँ से निकला है? पृथ्वी से।
कैसे निकला है? जब पांचों तत्व कोऑपरेट किए हैं। जब पंजाब के खेत में गेहूं का दाना डाला गया तो वहां पर पृथ्वी तत्व, जल तत्व, अग्नि तत्व, वायु तत्व, आकाश तत्व ने कोऑपरेट किया। कोऑपरेट करके उस दाने को ऑप्टिमम वे में ये पांचों थे। अगर ज्यादा अग्नि होगी तो नहीं जलेगा, ज्यादा पानी होगा तब भी नहीं। इन पांचों का ऑप्टिमम अनुपात जब होगा तब क्या होगा? वो दाना फूट जाएगा, सेक्रीफाइस कर देगा। एक पार्ट नीचे जड़ के रूप में जाएगा, दूसरा तना के रूप में जाएगा, और एक दानों से हजारों दाने पैदा होंगे। और खुराक कौन दे रहा है? पृथ्वी। तो इस धरती पर जितने हैं चर अचर, सब इस पृथ्वी माता से पैदा हुए हैं। सारी धातुएं भी पृथ्वी से निकलती हैं, तेल फुलेल भी पृथ्वी से ही निकलते हैं, और हम लोग भी, और वृक्ष भी, और जानवर भी। जानवर घास खाता है, हम जानवर की मांस खाते हैं। तो मूल तत्व पृथ्वी तत्व ही है। पृथ्वी की रक्षा करने के लिए भगवान आते हैं जब पाप ज्यादा हो जाता है। क्यों? आप पृथ्वी को पोल्यूट करने लगते हो, इंडस्ट्रियल वेस्ट को आप पृथ्वी में डालने लगते हो, पृथ्वी माता गिड़गिड़ाने लगती है। हम्म? तब भगवान आते हैं। भगत भूम भूसुर ब्राह्मणों की रक्षा के लिए आते हैं। ब्राह्मण कौन है? ब्रह्म जानाति ब्राह्मण। जो संसार में ब्रह्म का ज्ञान फैलाता है वो ब्राह्मण है। भगत भूम भूसुर सुरभि गैया के लिए आते हैं। भगत भूम भूसुर सुरभि सुरहित देवताओं के लिए आते हैं। ब्रह्मा जी ने चौथे चैप्टर में कहा गीता के कि मैंने यज्ञ से इस सारी सृष्टि को बनाया, तुम भी जाओ यज्ञ करो, यज्ञ से देवता खुश होंगे और तुम्हारे सारे जरूरत की चीजें दे देंगे खुद। वरुण देवता जल की बरसात करेंगे, न ज्यादा न कम। वायु देवता ऑक्सीजन दे देंगे। इसलिए ब्रह्मा जी ने कहा मैंने यज्ञ से सृष्टि की रचना की, तुम भी यज्ञ करना।
हम यज्ञ नहीं करते हैं, हम भोग करते हैं। हर एक चीज़ की भोग की इच्छा मेरे अंदर है, यज्ञ की इच्छा नहीं है। और जब भोग की इच्छा रहेगी तो जितना भोगेंगे अच्छा उतना ही बुरा भी भोगना पड़ेगा। अब हम तो बड़े गर्व से कहते हैं कि न्यूटन ने एक ला का इन्वेंशन किया कि there is equal and opposite reaction. और ये जितने आविष्कार हुए हैं, जितने साइंटिस्ट हुए हैं, उन्होंने सारी हमारी वेदों से चुराया है। उनका ओरिजिनल नहीं है ये। ज्ञान हमारे यहाँ था, उसको अपना बना के उन्होंने दिखा दिया दुनिया को। ज्ञान क्या है? जैसा करोगे वैसा भरोगे। जो कह रहे हैं, कोई न कोई सुख दुख कर दाता, निजकित कर्म भोग सब भ्राता। क्या लक्ष्मण जी ने कह दिया? अपने कर्मों के ही सभी भोगते हैं। कोई किसी को दुख नहीं दे सकता, कोई किसी को सुख नहीं दे सकता, कोई किसी का बिगाड़ नहीं कर सकता, कोई किसी को हेल्प नहीं करता, कोई किसी का शत्रु नहीं है, कोई किसी का मित्र नहीं है, कोई किसी का हाँ निष्क्रिय भी नहीं है। ये जन्म, ये मरण, ये संपत्ति, ये धरती, ये धन, ये पुत्र, ये स्त्री, सब अपने कर्मों से मिले हैं। एकाएक नहीं मिले, रैंडम फिनोमेना नहीं है, ये प्लान्ड फिनोमेना है। सारी चीज़ें आपके किए हुए कर्मों से मिली हैं। किस खानदान में आप पैदा हुए, आपका कर्म डिसाइड किया है। कौन माता पिता मिलेगा, आपका कर्म डिसाइड किया है। कौन भाई बहन मिलेंगे, आपका कर्म डिसाइड किया है। कौन दोस्त और दुश्मन मिलेंगे, आपका कर्म डिसाइड किया है। इस ज्ञान को लेकर के साइंटिफिक मॉडल बना दिया साइंटिस्टों ने। भगत भूमि भूसुर सुरभि सुरहित लाग कृपाल, करत चरित धरि मनुज तन, सुनत मिटे ही जगजाल। कहते हैं भगवान आते हैं इन पाँच के लिए, लीला करते हैं, लीला शरीर लेके आते हैं, माया को कंट्रोल करके अपने शरीर को निर्मित करते हैं। वीर्य और रज और अंडे से नहीं बनी है शरीर, ये भगवान ने निर्मित किया है। किसके लिए? लीला करने के लिए।
लीला के माध्यम से क्या दे रहे हैं? ज्ञान। भाई का भाई के प्रति ज्ञान, भाई का पुत्र के प्रति, भाई का पिता के प्रति, भाई का माता के प्रति, राजा का प्रजा के प्रति, प्रजा का राजा के प्रति, ये सारा ज्ञान देने के लिए आते हैं। अपने चरित्र के द्वारा, लीला चरित्र के द्वारा सारी चीजें दे करके जाते हैं, ताकि फिर से धर्म की स्थापना हो, धर्म वापस आ जाए। जब धर्म लुप्त हो जाता है, जंगल में चला जाता है और अधर्म आ जाता है, तब भगवान आते हैं, अधर्म को भगाते हैं, धर्म को वापस लाते हैं। और इसीलिए लक्ष्मण जी क्या कह रहे हैं? भरत चरित धरि मजुन तन, सुनत मिटहि जग जाल। भगवान के चरित्रों को सुन करके, गा करके, पढ़ करके, मनन करके, गुणन करके अपने जीवन को आगे बढ़ाओ, संसार का जाल मिट जाएगा, संसार रूपी जाल मिट जाएगा। जो मोह रूपी निशा में सो रहे हो, संसार रूपी रात्रि में ये दिखने लगेगा कि ये सब मोह है। क्या ये घर मेरा नहीं है, ये भगवान का है। ये शरीर मेरी नहीं, भगवान की है। ये मन मेरा नहीं है, भगवान का है। लेकिन हमने सारी वासनाओं को इकट्ठा कर रखी है, उसका रस ले रहे हैं और ये मन मुझे चला रहा है। कैसे चला रहा है? गुणों के माध्यम से, सत्व रज तम गुणों को कंट्रोल करके मन दौड़ा रहा है, लगा रहा है पीछे चाबुक, दौड़ो। उपाय क्या है? रिवर्स कर दो इसको, मन को अपना नौकर बना दो। अभी मालिक बना हुआ है, कैसे? जहाँ दौड़ा रहा है उसको छोड़ दो। विषयों से वैराग्य हो गया, अब मन क्या करेगा? वो कह रहा विषय में दौड़ो, हम कह रहे नहीं दौड़ेंगे, हमारा डिसीजन है ये, हम तुम्हारे डिसीजन से नहीं चलेंगे। क्यों? ये विषय हमें जंजाल में फंसाने वाले हैं, मैं इनके पीछे नहीं चलूंगा। कैसे? स्वाद लेना बंद कर दो। जैसे आप फूड का स्वाद लेते हो, एक ही एग्जाम्पल दूंगा आपको। आप भोजन करते हो, भोजन का स्वाद लेना बंद कर दो। क्यों? भूख और प्यास तुम्हारा धर्म नहीं है।
तुम सोच रहे हो ये मेरा धर्म है, मुझे भूख लगी, मुझे प्यास लगी, नहीं लगी। आपको न भूख लगती है न प्यास लगती है। कैसे समझो इसको? ये प्राण का धर्म है। अगर शरीर में प्राण न हो तो न भूख लगेगी न प्यास। और प्राण अपना धर्म निभाता रहेगा, आपके आश्रित नहीं है। इसलिए जब आप भूख प्यास का स्वाद नहीं लोगे तो प्राण क्या करेगा? जितनी आवश्यकता है उतनी ही पानी पिएगा और जितनी आवश्यकता उतनी ही खाना खाएगा, स्वाद नहीं लेगा। लेकिन आप कहते हो कि भूख मुझे लगी है इसलिए खाना मैं खाऊंगा, तो आप स्वाद लेते हो तो क्या करते हो? जरूरत से ज्यादा खाना खा जाते हो। और वो क्या होता है? शरीर के व्याधि का कारण बनता है। ये आधी व्याधि क्यों है? मन की वजह से। मन को कंट्रोल में रखोगे आधी व्याधि नहीं होगी। आधी व्याधि क्या है? शरीर का रोग और मन का रोग दोनों दूर हो जाएंगे मन को कंट्रोल में रखने से। जब मन, मन कंट्रोल में रहेगा, अपने आप प्राण का धर्म है, प्यास लगेगी वो पानी पी लेगा, जितना जरूरत है उतनी पिएगा, ना ज्यादा ना कम। हमें पीने की जरूरत नहीं, वो आपको बाध्य करेगा पीने के लिए। आप देख लो, आप रोक सकते हो प्यास को? नहीं रोक सकते। क्यों? वो प्राण आपके बस में नहीं है। अभी प्राण इंडिपेंडेंट है, हम्म? लेकिन वो योगियों के बस में है। क्यों? वो आत्म तत्व में स्थित हो गया, तब सारे उसके अंडर हो गए, उसके कंट्रोल में हो गए। हम अभी संसार तत्व में स्थित हैं, इसलिए भूख लगेगी, प्यास लगेगी, लेकिन स्वाद मत लो। प्राण जितना खाए, जितना पानी पिए, उतनी करो। प्राण का धर्म है भूख प्यास। और मन का धर्म क्या है? सुख और दुख। सुख और दुख मन का धर्म है, आत्मा का धर्म नहीं है। न आत्मा को सुख होता है न दुख होता है, ये मन बीच में है। मन जीव के साथ मिलकर के सुख दुख की उत्पत्ति करता है। जीव आत्मा और जड़ की ग्रंथि है। आ गया बीच में मन, सुख दुख पैदा किया, ये मन का धर्म है। जब आप आत्म तत्व में चले गए तो मन का धर्म खत्म हो गया।
वहाँ से देखोगे तो जिसको सुख दुख समझ रहे थे वो कुछ नहीं है। जैसे सपने में राजा गरीब हो गया और जगह तो कुछ नहीं। उसी तरह जब आत्म तत्व में आ जाते हैं तो ये सुख दुख मिथ्या लगने लगते हैं, क्योंकि ये मन के धर्म है। और मरना जीना भी मिथ्या लगने लगता है। किसका धर्म है? शरीर का धर्म है, आत्मा का धर्म नहीं है। जब आप आत्म तत्व में जाते हो तो देखते हो शरीर तो every second ten to power twelve time मर रही है, जो हमें दिखाई नहीं दे रहा है। जो बुद्ध ने कहा शत सहस्त्र कोटि, वहाँ जाके दिखता है कि ये तो ऑलरेडी मर रही है। इसका धर्म मरना और जीना है। शरीर मरती है और पैदा होती है, आत्मा न मरती है न पैदा होती है। जो जो राजा ने समझाया था भरत को, क्या कि पानी रखो बटलोही में, गर्म करो, तो गर्मी बटलोही की पानी को गर्म करती है, पानी जो है अनाज को गर्म करता है। उसी तरह शरीर, इंद्रियाँ, मन, प्राण भी आत्मा को। भरत ने यही समझाया है कि तुम बुद्धू हो, तुम्हें ज्ञान नहीं है, मिथ्या ज्ञान है। आत्मा के उस पर इन सबका कोई फर्क नहीं। मन का धर्म अलग है, शरीर का धर्म अलग है, प्राण का धर्म अलग है, आत्मा का धर्म अलग है। क्या है? नैनम छिन्नन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावका। ये आत्मा का धर्म। न शोषयति मारुतः अच्छेदो अहम अदायो अहम अचिंतो अहम। छेदने लायक नहीं है, काटने लायक नहीं है, सूखने लायक नहीं है, गीला करने लायक नहीं है, सोचने लायक नहीं है। क्यों? क्योंकि इसकी परिभाषा यही है कि ये कुछ नहीं है और ये सब कुछ है। तो भरत ने जब उसको ज्ञान की बात समझाई तो पालकी से उतर के दंडवत कर दिया। बोला, मुझे इंद्र के वज्र से डर नहीं है, शिव के त्रिशूल से डर नहीं है, यमराज के दंड से डर नहीं है। दंड किससे है? ब्राह्मण के अपराध से। ब्राह्मण देवता, मैंने अपराध किया है, क्षमा करिए। मैं तो जा रहा था कपिल मुनि के पास पूछने, आश्रय किसका लिया जाए? आपने मेरी आँखें यहीं खोल दी, कहीं जाने की जरूरत ही नहीं पड़ी। ब्राह्मण देवता, मुझे माफ करिए, मेरे अज्ञान चक्षु को आपने खोल दिया, सारी चीजें क्लियर कर दी।
इसलिए मैंने आपको कहा कि अध्यात्म की पराकाष्ठा। लेकिन जैसा मैंने आपको श्लोक से सुनाऊं या रामचरित मानस के दोहा से स्पष्ट नहीं होगा। हमारा ख्याल है कि अब पूरी तरह स्पष्ट हो गया होगा कि लक्ष्मण क्या कहना चाहते हैं और भरत क्या कहना चाहते हैं। यही कहना चाहते हैं कि आत्म तत्व के द्वारा उसमें बैठ करके 24 घंटे मनन करो। हम क्या करते हैं, 24 घंटे संसार में रहते हैं और संसार हमें तंग करता है। कोई दुख आया, हमें ही क्यों आया, मैंने तो कोई करप्शन नहीं किया है, दंड मुझे मिल रहा है। अरे भाई पिछले जन्म का देखा है क्या किया है? हुँ? ये कब आएगा ज्ञान? जब ये आ जाएगा कि ये आत्मा जो है जीव के रूप में जन्मता और मरता है, निरंतर है। अगर इसको मुक्ति पानी है तो क्या करना पड़ेगा? जड़ की ग्रंथि को छोड़ना पड़ेगा, तब ये चला जाएगा आत्म तत्व में, और आत्म तत्व ये ब्रह्म ही है। तो जब भी कोई स्थिति आए, घबरा करके डिसीजन मत लीजिए, सोचिए पहले क्या विज्ञान के द्वारा, ज्ञान के द्वारा नहीं। विज्ञान क्या है? अनुभव जनित ज्ञान। ज्ञान है आप पढ़ लेते हो, जब लेबोरेटरी में उसको देखते हो, कर लेते हो तो विज्ञान बन जाता है। जब टाइट्रेशन कर लिया और उसका कलर चेंज हो गया तो पता चला कि कौन सा साल्ट है, तब पक्का हो गया। इसके पहले पढ़ने से पक्का नहीं हुआ। तो विज्ञान है जब अंदर अनुभव हो जाए, आत्मा को अनुभव हो जाए, वो विज्ञान है। तो जब भी कोई परिस्थिति से आप एनकाउंटर करें तो विज्ञान का सहारा लीजिए, ज्ञान का सहारा मत लीजिए। क्या संसार नश्वर है, सुख दुख आते जाते हैं, शरीर मिलता बिछुड़ता है, ये सारी चीजें ब्रह्म के अलावा सब मरणशील हैं। इनका धर्म है पैदा होना मरना। क्रोध भी पैदा होता है मरता है, प्यार भी पैदा होता है मरता है, घृणा भी पैदा होती है मरती है, शांति भी पैदा होती है मरती है। ये सारे धर्म जो है मरने जीने वाले हैं।
इसलिए उनको उसी नज़र से देखिए, क्या मैं आत्म तत्व हूँ? मेरे में कोई विकार नहीं है, मैं मरता नहीं, मैं जीता नहीं, मैं बढ़ता नहीं। ये सब इनके धर्म हो रहे हैं, इनके धर्म होने दो। धर्म होने दो, उनको टॉलरेट करो। उनसे लड़ो मत। मन से लड़ोगे तो तुमको हरा देगा हमेशा। मन की दिशा बदल दो। ये मन आपको नरक में भी ले जाएगा और मन आपको स्वर्ग में भी ले जाएगा और बैकुंठ में भी ले जाएगा। कैसे? जब इस मन को कंट्रोल करके आत्म तत्व में बैठा दोगे, मुक्ति मिल जाएगी। और जब मन आपको कंट्रोल करके संसार में बैठा देगा तो नरक मिल जाएगा। तो मन से लड़ने के बजाय मन को बदलो, मन की दिशा बदलो, लड़ो मत। अगर बच्चा कोई चीज़ करना चाहता है, जिद करता है तो लड़ो मत उससे, उसकी दिशा बदल दो, उससे उसका अटेंशन कहीं और लगा दो। जो खिलौना खेल रहा है, उसे बढ़िया चीज़ दूसरा डाइवर्ट कर दो उसको, काम बन जाएगा। लेकिन क्या होगा, वो मानेगा नहीं और आप मारेंगे। आप मारते रहिए, वो मानेगा नहीं, सोल्यूशन निकलेगा नहीं। इसलिए बदल दीजिए, मन को बदलिए, लड़ाई मत करिए मन से। तो मेरे ख्याल से आज के व्याख्यान को यहीं समाप्त करते हैं। आशा है आप लोगों को अच्छा लगा होगा। प्रविश नगर की जय सब काजा, हृदय राखी कौशलपुर राजा, गरल सुधार करे मिटाई, गोपद सिंधु अनल शीतलाई, गरुण सुमेर रेन समताई, राम कृपा कर चितवा जाई। जय श्री राम, जय जय श्री राम। पुनः आप लोगों को दंडवत प्रणाम हमें सुनने के लिए भगवान की कथा।
किसी का कोई प्रश्न हो पूछ सकते हैं आप अनम्यूट करके। हाँ जी, हाँ जी, अनम्यूट कर लीजिए, बोलिए।
सामने है नहीं।
जी।
हाँ, हाँ।
प्रणाम आपको।
मैं तो ये पूछना चाह रही हूँ कि ज्ञान गलत काम कर आप उनको करने दो, उनको ठीक भी तो हमने ही करना है कि ये
जी। जी। हाँ जी। नहीं, मैंने आपसे क्या कहा? हमने आपको कहा डाइवर्ट करो, करने मत दो। मैंने कहा लड़का गलत काम कर रहा है तो उसे लड़ाई मत करो, उसको डाइवर्ट करो, अटेंशन डाइवर्ट करके कहीं और ले जाओ।
तो डाइवर्ट अपने लिए तो फिर भगवान की तरफ करना पड़ेगा, और तो कोई डाइवर्शन में है नहीं।
अब हर हर आदमी भगवान को तो नहीं मानता ना, तो जो भगवान को नहीं मानता संसार को मानता है, संसार में ही डाइवर्ट करके उसको बदलिए। क्योंकि संसार संसार में लगा हुआ है, शराब पी रहा है, संसार में शराब पी रहा है ना, और कहता है यही सबसे बड़ी आनंद की चीज है।
अपने को भी ऐसे ही
अब आप उसे लड़ाई झगड़ा करेंगे तो छोड़ेगा तो नहीं, उसे बढ़िया चीज उसको पकड़ा देंगे तो उस, उसका अटेंशन उधर चला जाएगा। क्या बढ़िया चीज है, उसको किसी और चीज में ज्यादा रस आ रहा है, क्या पिक्चर देखने में या कहीं और जाने में या कोई और चीज पढ़ने में, उधर पकड़ा दो उसको, तो उतनी देर तक उतनी देर तक तो शराब नहीं पिएगा ना।
नहीं, अपने वो भी गलत हो सकती है, तो उससे गलत काम भी तो ज्यादा कर सकता है वो, डाइवर्ट करने में, डाइवर्ट करने में।
किससे? एक गलत से दूसरा गलत अच्छा है तो वो अच्छा है ना।
ये क्या,
धीरे धीरे उसको डाइवर्ट करते करते आप जहां चाहती हैं वहां ले आइए फिर फाइनली।
ये अपने, ये अपने लिए मैं कह रही हूँ कि अपने लिए भी हमारी ज्ञान इंद्रियां या कर्म इंद्रियां कुछ गलत कर रही हैं और हम उसको खुद ही तो सुधारेंगे, खुद ही तो करना।
मैंने आपको आप फार्मूला बताया कि जो भी परिस्थिति होती है तुरंत रिएक्ट मत करिए, रुक जाइए, धैर्य से ठहरिए, सोचिए, मनन करिए, गुणन करिए। किसी ने आपको गाली दिया, इमीडिएट रिएक्शन क्या है? क्रोध। आप धैर्य रखिए, क्रोध तुरंत होता है, धैर्य रखेंगे तो क्रोध भाग जाएगा। वो परमानेंट नहीं है, वो टेम्परेरी है। आया गया, आया गया, आया और उसके बस में हो गए, बस मार झगड़ा हो गया। आया, आपने धैर्य रखा कि नहीं भाई आए हो तुम हमारे मेहमान, मैं तो अभी तुम्हारी स्वागत कर रहा हूं, हम्म, और इससे हमारा क्या फायदा होगा, क्या नुकसान होगा, मेरा ही खून जनेगा ना क्रोध से, जिसने क्रोध कराया वो तो एंजॉय करेगा, हैं? तो हमने कहा हम उसको एंजॉय क्यों करने दें, उसको एंजॉय नहीं करने देंगे। मैं आपको एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल बता रहा हूं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हमारे पहले राष्ट्रपति थे।
हम्म, उनको कहा जाता है कि जब उन्होंने अपनी पुस्तक लिखी, मैथमेटिक्स के एक सवाल को दस तरीके से सॉल्व किया, तो एग्जामिनर ने लिखा examinee is better than examiner, और वो पटना की लाइब्रेरी में अभी भी रखा हुआ है। इतने मेधावी छात्र थे, लेकिन उनको दमा की बीमारी थी, तो हमेशा वो ट्रेन से सफर करते थे। एक बार सफर कर रहे थे, हम्म, सफर कर रहे थे, तो एक आदमी उनके सामने जो था उसको नहीं पता ये कौन है क्या नहीं है। साधारण मनुष्य की तरह चलते थे वो, आज की तरह नहीं चलते थे कि पचास अर्दली चलें ये चलें, कहते थे नहीं, वो तो गांधीयन लोग थे, हम जाएंगे अकेले अपनी सीट पर रहेंगे, कोई आने की जरूरत नहीं है। तो सामने वाला जो हूँ सिगरेट पी रहा था, उनके मुंह पर फूंक रहा था, कुछ नहीं किया उन्होंने। उसके बाद दूसरे वाले से आर्गुमेंट कर रहा था, आर्गुमेंट कर रहा था और बाद में प्रेसिडेंट से भी आर्गुमेंट करने लगा, गाली गलौज करने लगा। अब देखिए उसको पता नहीं कि प्रेसिडेंट है, तो प्रेसिडेंट ने क्या किया, आप क्या करते, डीएम और एसपी को बुला लेते कि ले जाओ साले को, कुटाई करो, इसकी दवाई करो। Number one citizen of India है ना, उन्होंने ऐसा नहीं किया। क्या किया आपको बताते हैं। वो आदमी बोला, अरे तुम कैसे निठुर आदमी हो, इतना गाली दे रहे हैं, तुम्हारे ऊपर असर भी नहीं हो रहा है। प्रेसिडेंट ने कहा कि देखो, अगर तुम हमको अपनी बीड़ी पकड़ाओ जो तुम फूंक रहे हो और हम नहीं लें तो क्या होगा, हमने नहीं लिया तो जो तुमने गाली दी मैंने लिया ही नहीं, तो बीड़ी तुम्हारे पास रह गई, गाली भी तुम्हारे पास रह गई। जब हमने लिया ही नहीं तो जो तुमने दिया है, जो देने वाला उसी के पास रह जाएगी ना चीज, जो दे रहा है। तुमने गाली दिया, गाली तुम्हारे पास रह गई, हमने लिया ही नहीं। देख रहे हो क्या जवाब दिया। उनकी जीवनी पढ़िए, लिखा हुआ है उसमें। महापुरुषों की जीवनी से बड़े लेसन मिलते हैं। आप स्टीव जॉब की जीवनी पढ़िए, नारायण मूर्ति की जीवनी पढ़िए, रतन टाटा की जीवनी पढ़िए, घनश्याम दास बिरला की जीवनी पढ़िए, बड़ी बड़ी शिक्षा मिलती है, बहुत सारे उदाहरण मिलते हैं। इतने बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट थे घनश्याम दास बिरला, कभी पैसा नहीं रखते थे।
जब बहनें राखी बांधने आती थी तो छोटे या बड़े भाई से कहते थे, पैसा लाओ देना इनको। जुगल किशोर बड़े थे, या पैसा दो बहन को देना है। क्यों? वो लोग तपस्वी लोग थे, साधना लोग थे, साधना युग पुरुष थे। क्यों? उन्होंने गीता पढ़ी, उसके ऊपर चलते थे, तभी गांधी जी उनको लाइक करते थे, उन्हीं के यहाँ ठहरते थे। तो जब हम शास्त्रों को पढ़ेंगे और शास्त्रों के अनुकूल जो हमें शिक्षा मिलती है, अपने जीवन को ढालेंगे, तो ये सारी समस्याओं का हल मिल जाएगा।
हम्म।
लेकिन हम शास्त्र नहीं पढ़ना चाहते हैं, हम तो उपन्यास पढ़ना चाहते हैं, दूसरी किताबें पढ़ना चाहते हैं। इतना ज्ञान भरा है शास्त्रों में। सबसे ज्यादा अगर गुरु कहीं है तो भारतवर्ष में है। इतने गुरु कहीं नहीं पैदा हुए जितने भारतवर्ष ने पैदा किया है, और आज भी है। ये अलग है, एक दो जो है गंदा कर देते हैं समाज को, लेकिन बहुत सारे लोग हैं। किसी को पकड़ो और देखो कितनी शांति मिलती है जिंदगी में। बना लो गुरु उसको, फिर देखो, पूछो सुरेंद्र गोयल से शांति मिलती है कि नहीं। श्री श्री रवि शंकर का पैर पकड़े हुए हैं, पूछिए कि क्या फर्क पड़ा जिंदगी में। अपार शांति का अनुभव हुआ। जो छोटी छोटी बातों पर क्रोध आता था वो खत्म हो गया। जो संसार में जकड़े हुए थे वो बेड़ियों को काट दिया। हम्म? इसलिए कहा ना कि भगवान के लीला चरित्र का गायन करो, पढ़ो, कीर्तन करो, मनन करो। नवधा भक्ति समझाया ना उसको, सबरी को क्या कहा? प्रथम भक्त संतन कर संगा। पहली भक्ति है संतों का साथ। संत कौन है? जो सत्य के साथ है। दूसर रति मम कथा प्रसंगा। जब संतों का साथ होगा तो भगवान की कथा प्रसंग में रति हो जाएगी, रस आने लगेगा। गुरुपद पंकज सेवा तीसर भक्ति अमान। फिर क्या होगा? गुरु के चरणों में अभिमान रहित भक्ति हो जाएगी।
चौथी भगति मम गुण गण कपट तजई गरी गान। फिर चौथी भगवान के गुणगण का कीर्तन करना लगेगा। मंत्र जाप मम दृढ़ बसवाता पंचम भगत जो वेद प्रकाश। फिर गुरु मंत्र दे देगा आपको। पकड़े रहो मंत्र को, उद्धार हो जाएगा। अब ये सारी चीज़ों जो मैंने आपको बताई, ये करने की हम करते नहीं है, तर्क करते हैं। तर्क भी नहीं करते, कुतर्क करते हैं।
यही तो थोड़ा सा करते हैं फिर
क्योंकि क्योंकि देखिए, मैं आपको बताऊँ, मैंने गुरु बनाया है, गुरु मंत्र भी लिया है। और मंत्र की क्या महिमा होती है, मैंने अपने जीवन में भी देखा है। ज़बरदस्त महिमा होती है। इसका डिमॉन्स्ट्रेशन भी किया है। एक बार नहीं, तीन बार मरते मरते बचे हैं। डॉक्टरों का मर नहीं सकता, पेंक्रियाटाइटिस हो गई, छह घंटे बोला मर जाएगा। मंत्र जाप किया, गुरु ने दिया था। बारह घंटे बाद डॉक्टर आए एम्स से, बोले, अरे, ये क्या हो गया? तो देख रहे थे मैं कुछ बुद्ध बुद्ध कर, मैंने कहा, मंत्र जाप कर रहा हूँ, गुरु मंत्र पढ़ रहा हूँ। सर्जरी के हेड थे, तब से उनको विश्वास होने लगा, गीता पढ़ने लगे। है ये विद्या। और हमारे गुरु ने वहाँ कम से कम हज़ारों लोग आते थे, क्रिमिनल के लायर थे सुप्रीम कोर्ट के, और सैटरडे को पूजा करते थे, भक्त आते थे। मंत्र केवल मुझे दिया, अपने बेटे को भी नहीं दिया, अपनी बहू को भी नहीं दिया, अपने दामाद को भी नहीं दिया। दामाद मर गया उनके सामने। तो है ये विद्या। असाध्य रोग था मेरी वाइफ का, फॉरेन से इंजेक्शन आता था, सारा हाथ पैर फट जाता था, खून ही खून। दिल्ली के सारे डॉक्टर फेल। स्किन इंस्टीट्यूट वाला जो है छह महीने तक फॉरेन से इंजेक्शन लाके लगाता रहा, और जब मंत्र जाप की महिमा देखी, गायब, आज तक नहीं।
कैसे कैसे ठीक हुए?
वो गुरुजी आए हमारे घर, हम बरसाती में रहते थे, और एक लिक्विड औषधि थी, उनके गुरु ने उसको दी थी, अपने हाथ से लगा दिए चारों तरफ। उसके बाद वो सब गायब हो गया।
अच्छा।
और हमारी वाइफ और बेटे दोनों को माइग्रेन होता था, तीन दिन तक बेहोशी में पड़े रहते थे, वो भी गायब हो गया उसी से, सारा गायब। तो ये विद्या है।
विश्वास करे तब तो। जो नहीं विश्वास करे उसको कुछ नहीं है। तो आप जो हैं, धर्म के रास्ते पर चलते हुए, शास्त्र के रास्ते पर चलते हुए दूसरों को सुधारने की कोशिश करेंगे तो सुधर जाएगा।
पहले अपने को तो सुधारना।
हाँ सबसे बड़ी बात इतनी।
वो ज़रूरी है।
अब आपके अंदर वो ताकत होगी तभी तो आप दूसरे को देंगे। आपके पास पैसा नहीं है तो आप कैसे पैसा दूसरे को देंगे?
हम जरा दुख होता है, कोई बीमारी होती है, दुखी होने लगते हैं।
हाँ।
क्या क्या करे, इतनी दवाइयाँ ले ली।
हाँ तो पहले अपने अंदर आनी चाहिए वो, तब हम दूसरे को देंगे।
हम्म
हमारे पास है ही नहीं तो देंगे क्या?
ये तो है, यही तो बात है।
हाँ कोशिश करेंगे, ये भी नहीं कि आप सबको सुधार सकते, नहीं सुधार सकते, क्योंकि सब अपने कर्मों को लेके आए हैं, भोगते हैं। कोशिश ही आप कर सकते हैं, बदल नहीं सकते। मेरा एक भतीजा है, बहुत पढ़ा लिखा है, बीएससी ऑनर्स, और एक गाँव में रहता था, वो एम एल एल बी करके खेती करता था, दोनों को मैंने ओमान भेज दिया। हमारा प्रोजेक्ट था, उन्होंने कहा जाओ। ओमान में जो खेती करता था उसको तो टाइम ऑफ़िस में पर्सनल मैनेजमेंट किया था, लगा दिया, और इसको ऑफिसर बना दिया, quality officer, Calcutta university honours किया हुआ। अब देखिए 2002 में मैंने दोनों को भेजा, और मैंने सोचा ये तो रह जाएगा, पढ़ा लिखा है, अंग्रेजी बोलता है फटाफट, इसकी प्रॉब्लम है, इसको मैंने अंग्रेजी की कोचिंग कराई, दिल्ली में भेजा। जिसको भेजा वो रह गया 2002 से लेके 2021 तक रिटायर होके आया है। और इस पीरियड में उसने तीनों बच्चों को, दोनों लड़कियों को बीटेक एमबीए, लड़के को बीटेक नौकरी में लगा दिया, शादी वादी सब कर दिया, फ़र्स्ट क्लास। और जो दूसरा था, जो क्वालिटी ऑफिसर था, उसको शिफ्ट में ड्यूटी लगी। प्लांट में तो ड्यूटी लगती है, तो शिफ्ट में गया नहीं, और चौकीदार आके उसको जगाया, उसको उठा के पटक दिया।
हम्म।
चौकीदार था मलयाली, उसने जाके वहाँ बोल दिया अफसर से, उसका टिकट कटाए, मस्कट एयरपोर्ट पर भेज दिया। तब तक पता चला जो प्रोजेक्ट इंचार्ज था, तो उसने कहा भाई सीसीसी कंपनी के चेयरमैन को कहा, जिसको भेजे हो वो कंपनी के चेयरमैन का भतीजा है। मैं ओमान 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 ओम इंडिया का चेयरमैन था, पाँच हज़ार करोड़ का प्लांट लगा रहा था ओमान में। खैर वो आ गया, वार्निंग वार्निंग दे के उसको रख लिया। उसके बाद 2006 में मैं रिटायर हो गया। फिर उसने वही बात की, अब फिर उन्होंने उसका टिकट कटाया, भेज दिया कलकत्ता। मैंने कहा, क्या हुआ? बोला, उन्होंने कहा, डिप्लोमा करके आओ क्वालिटी का। मैं तो जानता था वहाँ कोई डिप्लोमा नहीं है, ये झूठ बोल रहा है। फिर उसके भाई को मैंने एनटीपीसी में लगाया था, हमने कहा, अब तुम इसकी नौकरी लगाओ, मैं नहीं लगाऊँगा। तो उसने भूषण स्टील में, भूषण पावर प्लांट में, वो एनटीपीसी में था, वहाँ नौकरी लगा दी। वहाँ भी वही किया, वहाँ से निकाल दिया गया। फिर टाटा ने भूषण को टेक ओवर किया, इंटरव्यू दिया, सिलेक्शन हो गया। टाटा में नौकरी किया एक साल तक, वहाँ भी यही किया, वहाँ से निकाल दिया गया, दो साल से घर बैठा है। अब बताओ ऐसे आदमी को क्या कर सकते हो?
हम्म।
लोग टाटा की नौकरी के लिए तरसते हैं, वो टाटा की नौकरी छोड़ के घर बैठा है। हमसे कहता है रुपया दो, हमने कहा एक पैसा नहीं देंगे, फालतू रुपया नहीं देंगे। हमने रुपया दिया है किसको? हम 2006 रिटायरमेंट के बाद जितना पैसा कमाए हैं वो सब खर्च किया है अपने भतीजों के बच्चों को, लड़के लड़कियों को बीटेक एमबीए कराने में, और अभी भी खर्च कर रहे हैं। एक लड़की बैचलर कर रही है फार्मेसी की, लेकिन तुमको नहीं, तुमको नहीं देंगे।
हम संभाल के बैठे रहते हैं।
ये मेरा सगा भतीजा, इसको नहीं देते हैं। अब वो कजिन की ग्रैंड डॉटर उसको देते हैं, क्योंकि धन वही करना चाहिए, धन जो है धर्म के रास्ते से व्यय करना चाहिए, अधर्म के रास्ते से नहीं। इसको देना अधर्म है, उसको देना धर्म है, क्योंकि उसकी जिंदगी बन रही है, वो पूरे यूपी टेक्निकल यूनिवर्सिटी में टॉप कर रही है। उसके माँ बाप के पास पैसा नहीं था, हमने कहा हम देंगे, चार साल हम पढ़ाएँगे तुमको। उसके भाई को भी पढ़ाएँगे, ट्वेल्थ में है, हमने कह दिया तुमको इंजीनियर बनाएँगे, वो भी अच्छा पढ़ रहा है। तो आप सबको बदल नहीं सकते, जिसके कर्म में जो लिखा है वो तो होके रहेगा।
यही तो हम्म,
काहू न को सुख दुख कर दाता, निजकृत कर्म भोग सब भ्राता।
हम तो ऐसा पहले हम अपने को बदलना चाह रहे हैं, ये बात है असल में।
हाँ, ये आप तो बहुत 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 ऊँचे स्तर तक पहुँच चुकी हैं।
नहीं नहीं ये यही तो नहीं,
भले ही आप अपनी विनम्रता की, आपके अंदर विनम्रता है इसलिए आप कहती हैं कि हम अभी नहीं पहुँचे, लेकिन पहुँच चुकी हैं बहुत।
बिल्कुल भी नहीं। अभी जरा से दुख में दुखी होने लगते हैं जो हटना चाहते हैं जिससे कि ये अगर आया शरीर के साथ तो आ, आना है, मतलब उसको छोड़ दो, उसका दुख छोड़ दो। ये थोड़ा
आप हम, हमारे लेक्चर को रोज अटेंड कर रही है, कम चीज है?